नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है इस नए वीडियो में Bihar Jeevika AC-CC भर्ती। आपको याद होगा वर्ष 2019 में ये वैकेंसी आई थी जिसमें अच्छी खासी पद दी गई थी, जिसमें लगभग 3409 पोस्ट पे ये वैकेंसी थी और इसका एग्जाम भी लिया गया था। अच्छा खासा ऑनलाइन एग्जामिनेशन दी गई थी, उसमें इंटर्नशिप वगैरह करवाया गया था जो क्वालिफाई किए थे। तो अगर आपने क्वालिफाई किया था और आपका अगर वेटिंग लिस्ट नहीं मिला था तो चलिए मैं आज इस वीडियो में दिखा रहा हूं, क्योंकि अंतिम चांस दिया गया है तो अंतिम अवसर इस वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा कि कहां से आप ये वेटिंग लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए वेरिफिकेशन का डेट भी जारी कर दिया गया कि 18/5/2023 को जाके आप अपना वेरिफिकेशन और ज्वाइनिंग कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं आपको देखिए नोटिस जो है यहाँ पे Bihar Jeevika के ऑफिशियल वेबसाइट पे आके आप देख सकते हैं, लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप देखिए यहाँ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे रोजगार Bihar डॉट कॉम पे आ जाइए, रोजगार Bihar डॉट कॉम पे भी उपलब्ध है। देखिए न्यू अपडेट में आएंगे, Bihar Jeevika AC-CC waiting list पे क्लिक करेंगे, या फिर नीचे आपको डाउनलोड सेक्शन में भी मिल जाएगा ये वाला। देखिए इस पे Bihar Jeevika AC-CC waiting list, तो और, और भी पोस्ट पे ये वैकेंसी है, सॉरी मेरिट लिस्ट है, तो इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिस्ट पूरा दे दिया गया है, टोटल लिस्ट आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, टोटल कैंडिडेट कितने हैं मैं यहाँ नीचे करके दिखा दे रहा हूँ। टोटल 113 कैंडिडेट का दिया गया है, जिसमें कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर का है, फिर एरिया कोऑर्डिनेटर का है, ठीक है, AC-CC का है, फिर ऑफिस असिस्टेंट का है, फिर आपका अकाउंटेंट का है ब्लॉक लेवल, फिर यहाँ पे आप आएंगे अकाउंटेंट, एरिया कोऑर्डिनेटर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, और ऊपर आते हैं तो लवलीहुड स्पेशलिस्ट का है, फिर यहाँ पे ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर का है, ट्रेनिंग ऑफिसर का है, और मैनेजर सोशल डेवलपमेंट है, फिर मैनेजर कम्युनिकेशन का है, फिर मैनेजर लवली स्टॉक का है, और money manager non farm and micro enterprises का है। उसी प्रकार से मैना मैनेजर एच आर ए का भी यहाँ पे दिया गया है मेरिट लिस्ट। तो सभी का एक ही बार में दे दिया गया है, तो यहाँ पे आकर आप लोग चेक कर सकते हैं। या फिर देखिए यहाँ पे डेट भी दे दिया गया है कि आपको 18/5/2023 को वेरिफिकेशन होगा और ज्वाइनिंग होगा। List of candidate who are being allowed to join, तो ये लिस्ट दे दिया गया है, इतने लोग ज्वाइन करेंगे। आ, तो थर्ड फ्लोर BRLPS विद्युत भवन बेली रोड पटना में जाके यहाँ पे ज्वाइन करना है और वेरिफिकेशन करवाना है। तो डेट बता दिया गया है 18/5/2023 को जाके 9:30 बजे, टाइमिंग भी दे दिया गया है, रिपोर्टिंग टाइम 9:30 बजे सुबह में जाना है। यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर दी गई है, यहाँ पे पोस्ट दिया गया है, यहाँ पे नाम दिया गया है, ठीक है। तो आप अपना नाम चेक कर लेंगे पोस्ट वाइज। अगर आपका इसका इसमें नाम है तो आप 18 तारीख को जाकर अपना ज्वाइनिंग ले सकते हैं। और अगर आप इसको पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो देखिए डाउनलोड पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से बिल्कुल आसानी से।
तो डाउनलोड कर सकते हैं डायरेक्टली यहाँ से, और ऑफिशियल वेबसाइट भी यहाँ पे दिया गया है, लिंक यहाँ से चेक कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है जो कि वेरिफिकेशन में आपको ज़रूरत है, तो क्या-क्या लेके जाना है ये भी देख लेते हैं। तो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट में आप देखेंगे एडमिट कार्ड आपको चाहिए, ठीक है, जो आपने परीक्षा दिया था उसका एडमिट कार्ड चाहिए होगा। कॉपी ऑफ एप्लीकेशन जो आपने फॉर्म भरा था उसका प्रिंट आउट आपको चाहिए, इसमें ज़रूरी है। और आईडी प्रूफ आपको लगेगा, आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड या वोटर कार्ड जो भी आप देना चाहें, ठीक है, इसमें से कोई भी पैन कार्ड वोटर कार्ड लेके जा सकते हैं। फिर आपका डोमिसाइल आवासीय प्रमाण पत्र लेके जाना है या फिर स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, दोनों में से कुछ एक लेके जाना है। फिर आपका टेम्पररी एड्रेस प्रूफ कुछ भी लेके लेके जा सकते हैं। दो फोटो आपको लेके जाना है, ठीक है। फिर कास्ट कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप S C S T B C B C candidate हैं या दिव्यांग हैं या फ्रीडम फाइटर हैं तो उसका प्रमाण पत्र आपको लेके जाना है, ठीक है। अब यहाँ नीचे आते हैं तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट मैंने बता ही दिया है। एजुकेशनल सर्टिफिकेट आपका जो मार्कशीट है और सर्टिफिकेट है दोनों लेके जाना है। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जिस पोस्ट में एक्सपीरियंस मांगा गया था उस पोस्ट के अनुसार आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, वो लेके जाना होगा। फिर आपका अगर पहले से ज्वाइन किए हुए हैं किसी डिपार्टमेंट में तो यहाँ पे नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी आपको लेके जाना है। और फिर last three three salary slip मांगा गया है, तीन महीने का सैलरी स्लिप आपको लेके जाना है अगर आप पहले से कर्मचारी हैं तो, ठीक है। और यहाँ पे बैंक का स्टेटमेंट मांगा गया है तीन महीने का। और इसके अलावा मेडिकल सर्टिफिकेट मांगा गया है, आ, किसी भी प्रैक्टिशनर से ले सकते हैं जो कि एमबीबीएस तक का होना चाहिए। फिर आपका एक सेल्फ डिक्लेरेशन इन राइटिंग मांगा गया है, यानी एक डिक्लेरेशन लेटर मांगा गया है, आपका हैंड रिटन में आपको लेके जाना है। और ये एफिडेविट भी आपसे एक नोटरी से मांगा गया है। सब्जेक्ट प्रोवाइडेड दिया गया है नीचे, यहाँ पे सब बनाकर लेके जाना है। देखिए ये जो आपका शपथ पत्र है एफिडेविट का, इसके अनुसार आपको नोटरी से आपको बनवा कर लेके जाना है शपथ पत्र, ठीक है। अगर आप सेल्फ डिक्लेरेशन लिखना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करें, मैं आपको एक अलग से वीडियो बनाकर दे दूंगा कि क्या-क्या लिखना है सेल्फ डिक्लेरेशन में, तो उस, उसको भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने सारा कुछ आपको दिखाई दिया है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।